नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं IFC knowledge YouTube channel. यहां पर आपको आज देखने को मिलेगी देश भर की मौसम संबंधी जानकारियां। दोस्तों, देश के अलग अलग हिस्सों में जमकर बारिश हो रही है। महाराष्ट्र में हो रही भारी बरसात ने राज्यों में तबाही मचा कर रख दी है। वहीं दिल्ली समेत देश के उत्तरी इलाकों में मौसम उमस भरा रहा है, लेकिन अब उत्तरी राज्यों को जल्द ही गर्मी से राहत मिलने वाली है। मौसम विभाग का कहना है कि अगले सप्ताह में उत्तर पश्चिमी बंगाल की खाड़ी में कम दबाव के क्षेत्र की वजह से पूर्वी और उत्तरी भारत में अगले दो दिनों तक अच्छी बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने कहा है कि दिल्ली, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में अगले दो दिनों में बहुत ज्यादा बारिश देखने को मिलेगी। तेलंगाना और महाराष्ट्र में भारी बारिश ने तबाही मचा रखी है। स्काईमेट weather के मुताबिक एक कम दबाव का क्षेत्र पहले ही बन चुका है और सिस्टम के मध्य भागों में पश्चिम उत्तर पश्चिम की ओर बढ़ने की उम्मीद है और यह पूर्वी राजस्थान तक आ सकता है, जबकि मौसमी सिस्टम कमजोर होंगे। हालांकि पाकिस्तान पर बनने वाले चक्रवाती हवाओं के क्षेत्र में बढ़ने की उम्मीद है, जो इस सिस्टम की सहायता करेगा और इसके कारण क्षेत्र में अच्छी बारिश होगी। इसकी वजह से उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश और राजस्थान में अगले 24 घंटे के आसपास बारिश होने के आसार हैं। एक अन्य सिस्टम भी इस महीने के अंत तक इस क्षेत्र में बारिश जारी रखने में मदद कर सकता है। वहीं दोस्तों, स्काई मेट की बात की जाए तो स्काई मेट weather के मुताबिक अगले 24 घंटों के दौरान तटीय कर्नाटक, कोंकण और गोवा, गुजरात क्षेत्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्सों, केरल के अलग अलग हिस्सों, उत्तराखंड के कुछ हिस्सों और दक्षिणी पूर्वी राजस्थान के कुछ स्थानों पर भारी बारिश की संभावना है। वहीं कच्छ, राजस्थान के पश्चिमी हिस्सों, विदर्भ, मराठवाड़ा, ओडिशा, पश्चिम बंगाल, झारखंड के कुछ हिस्सों, सिक्किम और पूर्वोत्तर भारत में एक दो स्थानों पर तेज बारिश हो सकती है। हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, तेलंगाना, आंतरिक कर्नाटक, तटीय आंध्र प्रदेश और अंडमान व निकोबार द्वीप समूह में हल्की से मध्यम बारिश की संभावना है। वैसे दोस्तों, आप कौन से राज्य में निवास करते हैं और आपके वहां पर मौसम के क्या है हाल, कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही अगर आप किसी क्षेत्र विशेष की news जानना चाहते हैं तो कमेंट में बता दीजिए। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा लें। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।